सिवान में चोर ने ऐसा किया हाथ साफ कि महिला को पता भी नहीं चल सका। नमस्कार, मैं हूं शिवांगी और आप देख रहे हैं A1NEWS BIHAR. सिवान में उस वक्त अफरा तफरी मच गई जब एक चोर महिला का फोन छीनकर भागने लगा। फोन चोरी करने का स्टाइल को देखकर हर कोई हैरान है। वहीं इस वीडियो को देखकर अन्य चोर चोरी के स्टाइल को देखकर वो भी फिदा हो गए। सिवान में दिन दहाड़े चोर और अपराधी अपनी वारदातों को अंजाम देकर फरार हो जा रहे हैं। चोरी की घटनाएं रोज कम से कम पांच से छह हो रही है। वहीं फिर से सिवान में चोरों ने महिला पर ही हा, अपना हाथ साफ कर दिया। उसका फोन एकदम फिल्मी स्टाइल में लेकर भागते हुए चोर का वीडियो सामने आया है। दरअसल महिला मार्केट में आराम से अपने सामानों की खरीदारी कर रही थी, तभी वहां पर एक चोर की एंट्री हुई। महिला चोर को नहीं पहचान पाई और सामान खरीदने में व्यस्त हो गई। फिर चोर अचानक महिला पर झपट्टा मार दिया। महिला खूब चिल्लाने लगी। महिला को एक पल के लिए लगा कि वह कोई अपराधी है जो उसे मारना चाहता है। फिर महिला पीछे मुड़कर देखी तो पता चला कि उसका फोन गायब है, वह लेकर फोन भाग चुका है। दरअसल ये पूरा मामला आपको बता दें कि सिवान से है, जहां पे एक चोर का चोरी करते हुए लाइव वीडियो सामने आया है। शातिर चोर महिला के हाथ से स्मार्टफोन झपट्टा मारकर भाग रहा है, जिसकी अब लाइव फुटेज सामने आई है। पूरी घटना नगर थाना क्षेत्र के शेखर सिनेमा के समीप की है। घटना तीन रोज पहले का है, इसका वीडियो और अब सामने आया है। घटना के संबंध में बताया जाता है कि जिले के पूनम देवी नामक महिला खरीदारी कर रही थी। इसी दौरान महिला के हाथ से चोर ने झपट्टा मारकर फोन चोरी कर फरार हो गया। अब तस्वीरों में साफ तौर पर देखा जा सकता है कि सिवान शहर के शेखर सिनेमा के समीप एक चोर ने महिला के हाथ से झपट्टा मारकर मोबाइल लेकर संतोषी माता के मंदिर के सामने शुक्ला टोली मोहल्ला में भागते नजर आ रहा है। बता दें कि चोरी के बाद चोर के द्वारा फोन लेकर भागते हुए पूरी वारदात पास के एक मकान में लगे CCTV कैमरे में कैद हो गया है। तस्वीरों में देखा जा सकता है कि जीन्स और कुर्ता पहने शातिर चोर की तरह तेजी से फोन लेकर भागता हुआ दिखाई पड़ रहा है। गौरतलब है कि सिवान में आए दिन लगातार चोरी, हत्याएं, रंगदारी की घटनाएं चरम पर है। police लगातार अपराधियों को गिरफ्तार करने में जुटी हुई है। इसके बावजूद भी अपराधी घटना को अंजाम दे रहे हैं। देर रात ही अपराधियों ने एक युवक की गोली मारकर हत्या कर दी। दिन पर प्रतिदिन चोरी और हत्या की घटनाएं में बढ़ोतरी हो रही है। इधर महिला की फोन चोरी के बाद CCTV footage सामने आने के बाद मामले में नगर थाने के police चोर की शिनाख्त करने में जुट गई है। इधर घटना के संबंध में पीड़ित महिला ने स्थानीय थाने में चोर के खिलाफ लिखित शिकायत दर्ज कराई है। घटना के संबंध में नगर थाना अध्यक्ष जयशंकर पंडित ने बताया कि चोर का CCTV footage हाथ लगा है, उसकी तलाश की जा रही है। हालांकि police तो बोलती है जांच चल रहा है, लेकिन चोरी की गई सामान रिकवरी भी नहीं हो पाता है और ना ही चोर police के हत्थे चढ़ पाते हैं। अगर कभी-कभी चोर police के हत्थे चढ़ भी जाते हैं तो सामानों का रिकवरी नहीं हो पाता है। बहरहाल इस खबर पर आपकी क्या राय है comment बॉक्स में जरूर बताएं।